प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं आप लोगों का जो सामाजिक विज्ञान का पेपर था वो बहुत ही अच्छा गया होगा। हमने पेपर देखा और हमने ये देखा कि कई सारा क्वेश्चन जो मैंने आपको कल पढ़ाया था, मतलब एक दिन पहले मैंने आपको जितना भी क्वेश्चंस कराए थे उसमें से काफी सारे क्वेश्चन देखने को मिले हैं और मैप वाले में भी जितना कुछ भी कराया गया था वो सब आपको काफी सारे क्वेश्चन वहां से देखने को मिले हैं। मतलब कि केवल एक वीडियो में से आपके काफी सारे क्वेश्चन फंसे हैं, ठीक है। तो हमारा पढ़ना, हमने जो आपको पढ़ाया, हमारा पढ़ाना सफल रहा, हम इससे बहुत खुशी हुई कि चलिए ठीक है, जो भी हमने पढ़ाया है काफी सारे क्वेश्चन आपको एक दिन पहले मैंने जो पढ़ाया वही सब पूछे गए, ठीक है। और जो है आज की इस वीडियो में हम आपको जो है आपका गणित का जो पेपर होने वाला है कक्षा 10 के लिए, बोर्ड परीक्षा कक्षा 10 गणित के लिए जो पेपर होने वाला है उससे रिलेटेड जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है हम आपको वो बताएंगे और ये बताएंगे कि इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। एकदम आसान से आसान तरीका हम कोशिश करेंगे आपको बता सकें, ताकि आप लोगों को बहुत ही जल्दी से समझ में आ जाए कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। सूत्र सहित मैं आपको बताऊंगा। केवल एक प्रश्न सॉल्व करने से आप जो है काफी सारे प्रश्न सॉल्व करना जान जाते हैं। मैथ में यही फायदा रहता है, आप एक प्रकार के अगर प्रश्न कर लिए तो उसी तरीके के अंक जो है इधर उधर करके एग्जाम जो है एग्जामिनर जो है ऐसा देगा क्वेश्चन तो आप लोग कर लेंगे, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में आपको काफी सारे क्वेश्चन जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है आप लोगों की बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से वो सारे कराने वाला हूं, ठीक है। तो बस वीडियो में आपको शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहना, जो भी मैं आपको पढ़ाता हूं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको देखते हुए चलना है। देखिए मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें अगर आप ढंग से मेहनत करते हैं तो सत्तर में सत्तर नंबर पा सकते हैं। कितना पा सकते हैं? सत्तर में सत्तर नंबर पा सकते हैं। लेकिन हिंदी वगैरह में, इंग्लिश वगैरह में इतना आसान नहीं होता है, सामाजिक विज्ञान वगैरह में, क्योंकि इसमें कई सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें आपको फुल मार्क्स नहीं दिए जाते। लेकिन मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको अगर आपने अच्छे से तैयार कर लिया तो आपके फुल मार्क्स निश्चित है, ठीक है ना। सत्तर में सत्तर नंबर लाने के लिए आप लोग बहुत ही अच्छे से मेहनत कीजिए। अब आप सामाजिक विज्ञान का टेंशन छोड़ करके पूरी तरीके से अपना मैथ पे फोकस कीजिए। चलिए मैं ज्यादा टाइम को वेस्ट न करते हुए आपके क्वेश्चन स्टार्ट करता हूं और बताता हूं कि कैसे सॉल्व होंगे। देखिए प्यारे बच्चों, लिखा हुआ है बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। देखिए दो बिंदु आपको दे दिए, इसमें से जो है आपको दूरियां ज्ञात करनी रहेगी। ऐसे इस टाइप के काफी सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूं कि ऐसे क्वेश्चन जब आ जाएंगे आपके बोर्ड एग्जाम में तो आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे। चलिए मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां से हम इसका स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन, इसका हल शुरू करते हैं, ठीक है ना। इसका हल हम यहां से स्टार्ट करते हैं और देखिए आ, मैं आपको पहले ये बताता हूं। देखिए जो इसमें क्या लिखा है, दूरियां ज्ञात करना है, बिंदुओं, इन बिंदु युग्मों के बीच की हमें दूरियां ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, एक सूत्र होता है, आप लोगों को पता होगा। अब सूत्र होता है अभीष्ट, अभीष्ट दूरी का सूत्र होता है और ये बराबर होता है, अभीष्ट दूरी बराबर होता है अंडर रूट के अंदर, और फिर जो है ये x two minus x one और जो है यहां इसका होल स्क्वायर और प्लस ब्रैकेट में y two minus y one का होल स्क्वायर, ये हो गया पूरा अंडर रूट के अंदर, ठीक है ना। इसको आप अच्छे से देख लीजिए, यही होता है इसका सूत्र, अभीष्ट दूरी का जो सूत्र होता है। एक बार आप फिर से देख लीजिए, अंडर रूट के अंदर x two minus x one का होल स्क्वायर पूरे का और plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है, इतना हो गया। अब इसमें जैसे कि x दिया हुआ है, y दिया हुआ है, तो अब इसमें से आपका x कौन सा है, y कौन सा है। देखिए आपका जो ये है इसमें x1 ये हो गया, x और जो y1 हो गया ये हो गया, ठीक है, और इसमें x2 ये हो गया और y2 ये हो गया। देखिए बहुत आसान होता है समझना।
दो बिंदु होता है तो एक्स वन वाई वन कर देते हैं, तीन बिंदु होता है तो एक्स वन वाई वन, उसके बाद जेड वन जो भी रहे, ठीक है ना। इसमें तो इस प्रकार से हो गया। अगर ये एक और दे दिया गया होता समथिंग कॉमा समथिंग तो फिर आप कर देते एक्स थ्री और उसके बाद उसके बाद अगला जो होता वो होता वाई थ्री, ठीक है ना। तो आपको दो बिंदु दिया हुआ है तो हमको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, बस एक्स वन वाई वन और दूसरा हो गया एक्स टू वाई टू, ठीक है। इतना आपका क्लियर है। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं। अब जब मैं बोलूंगा एक्स वन क्या है तो आप समझ जाइएगा दो बोल रहे हैं, वाई वन बोलूंगा समझ जाइएगा तीन, उसी प्रकार से एक्स टू चार, वाई टू जो है एक, ठीक है। अब उसके बाद हम सेम वैल्यू यहीं पर आते हैं, पुट करते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है अंडर रूट के अंदर, उसके बाद आपका लिखा हुआ है x two minus x one का होल स्क्वायर, एक्स टू है आपका चार, ठीक है ना, और एक्स वन जो है ये है दो, इनका जो है होल स्क्वायर और plus y two minus y one, y two है आपका एक ब्रैकेट के अंदर, उसके बाद जो है वाई वन, वाई वन क्या है आपका थ्री माइनस तीन हो गया इसका होल स्क्वायर, ठीक है ना। इतना क्लियर हो गया आपका। अब इसका देखिए, इसको हम बस कुछ नहीं करना, सिंपली जो है इसको हम सॉल्यूशन करना है बस, और कुछ नहीं। देखिए चार में से दो गए, दो बचा, दो का होल स्क्वायर प्लस ये जो हो गया आपका ये माइनस दो बचा, ठीक है ना, इसका होल स्क्वायर, ठीक है। इतना क्लियर है। इतना होने के बाद अब आप देखिए इसका जो है आप ऐसे कर देंगे, दो दूना चार हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर करेंगे तो ठीक है, दो दूनी चार हो गया, दो गुणे दो, और ये जो है दो दूनी चार ये भी हो गया, और बीच में प्लस का सिंबल, ये जो माइनस माइनस था दो गुणे माइनस दो गुणे माइनस दो बराबर चार हो गया, ये प्लस का चार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका चार और प्लस चार बराबर आठ हो जाएगा, लेकिन अंडर रूट के अंदर। अब जब इस अंडर रूट को हम बाहर लाएंगे, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, आठ को जो है हम चार गुणे दो लिख सकते हैं, अर्थात दो गुणे चार लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो दो है, दो तो अंडर रूट में हो गया, ठीक है, ये अंडर रूट में दो हो गया, और ये जो चार है इसका अगर रूट बाहर निकालेंगे तो दो हो जाएगा, ठीक है, मतलब दो और रूट दो, यही हो गया आपका उत्तर। और देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है ना, देखिए कितना आसान सा मैंने आपको बताया, इतना आसान है, बस सूत्र रखिए सीधा आंसर आ जाएगा। जो भी बिंदु आपको दिया रहेगा इन दोनों बिंदु के बीच की दूरी ज्ञात करना है। तो ये जो आपका अभीष्ट दूरी का ये जो सूत्र है इसको आप एक बार अच्छे से पढ़ेंगे और ये बहुत ही आसानी से आपका याद हो जाएगा। और याद होने के बाद बस सूत्र में जो है आपको ये सारे मान रखने हैं और सीधा आपका आंसर निकल के आ, के आ जाएगा, जैसे ये देखिए आया हुआ है, ठीक है ना, बहुत ही आसान सा था, ठीक है ना। इसके बाद चलिए मैं आपको आगे बताता हूं जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, केवल मैंने उसी को उठाया हुआ है इस वीडियो में। उसके बाद प्यारे बच्चों ये जो प्रश्न है, ये मैंने आपका जो प्रश्न लिखा है ट्रिग्नोमेट्री का, ये बोर्ड परीक्षा में कई बार आ चुका है, बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है, यहां तक कि 2000 ये मतलब उन्नीस में भी आया था, 20 में भी आया था, कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है ना। चलिए मैं आपको बताता हूं ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। देखिए लिखा हुआ है यदि इतना बराबर इतना हो, मतलब कॉस ए बराबर अंडर रूट तीन बटे दो है, तो साइन टू ए का मान बताइए, ये है आपका प्रश्न, ठीक है ना। चलिए देखते हैं एक बार। देखिए कॉस ए बराबर अंडर रूट तीन बटे दो लिखा है, तो आप ये देखिए कि कॉस ए बराबर अंडर रूट तीन बटे दो कॉस में किसका मान होता है, ये कॉस में होता है कॉस तीस का मान होता है, कॉस तीस डिग्री का। आप इसको ये भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, कॉस ए बराबर इतना लिखा था, हम इसको कॉस ए बराबर इतना भी तो लिख सकते हैं, क्योंकि अंडर रूट तीन बटे दो जो होता है वो कॉस तीस अंश ही होता है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब हम इसको ये भी लिख सकते हैं, ठीक है, आराम से इतना क्लियर है आपका। उसके बाद आपका क्या पूछ रहा है, साइन टू ए। देखिए अब यहाँ पर देखिए कॉस इधर भी है और कॉस इधर भी है, ये दोनों कॉस कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपका ए बराबर तीस डिग्री। ये आपको याद रखना है, ए बराबर तीस डिग्री बचा है। अब पूछ क्या रहा है आपसे, साइन टू ए पूछ रहा है, तो साइन टू ए, ए की जगह पे आपका क्या वैल्यू आ गया, तीस आ गया, तो तीस डिग्री रख देंगे, तीस दूनी क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा। और ये क्या है, साइन, साइन साठ डिग्री का मान कितना होता है, अंडर रूट तीन बटे दो, तो यही तो होता है। देखिए यही तो होता है, यही हो गया आपका आंसर। देखिए कितना आसान सा प्रश्न था, बस थोड़ा सा दिमाग लगा के थोड़ा सा इसमें ट्रिकी रहता है, बस बहुत ही आसानी से हो गया, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे देखते हैं। उसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये वाला क्वेश्चन है आपका ट्रिग्नोमेट्री का, ये भी काफी महत्वपूर्ण है, ये भी आपके बोर्ड परीक्षा में जो है पहले से आ चुका है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कैसे सॉल्व किया जाएगा, आइए देखते हैं। लिखा हुआ है कॉस 18 डिग्री बटे साइन बहत्तर डिग्री, ठीक है, इतना लिखा हुआ है। तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, आप इसको ये देखिए, लिखा हुआ है कॉस 18 डिग्री। पहले आप ये देखिए जो 18 है और बहत्तर है, क्या इन दोनों को जोड़ने के बाद 90 हो रहा है कि नहीं हो रहा है। एक बार देखिए, 18 है प्लस बहत्तर है, आप लोग खुद ही देखिए, आठ दो दस हो गया, सात एक आठ, एक नौ हो गया, नब्बे हो गया। मतलब अगर नब्बे हो रहा है तो ठीक है। देखिए नब्बे हो रहा है तो हम इसको इसलिए बोल रहे हैं नब्बे हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ताकि आपका ये सूत्र लगा सकें। जो आपका लिखा हुआ है कॉस अठारह डिग्री, इसको हम क्या लिख सकते हैं, कॉस अठारह डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस, देखिए इसको लिख सकते हैं कॉस नब्बे डिग्री माइनस बहत्तर डिग्री। हम इसको ये लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, आप मुझे ये बताइए। देखिए आपका लिखा था कॉस 18 डिग्री, 18 को अगर हम तोड़ दें, 90 माइनस बहत्तर कर दें, फिर भी तो आंसर 18 ही आएगा, तो इसलिए कोई दिक्कत तो है नहीं, हम इसको 18 को 90 माइनस बहत्तर भी तो लिख सकते हैं। अब आप ये देखिए कॉस 90 अंश माइनस थीटा का जो सूत्र होता है क्या होता है, देखिए कॉस 90 अंश माइनस थीटा का जो सूत्र होता है होता है आपका साइन थीटा, तो अब यही वाला बराबर जो है साइन थीटा होता है, यही सूत्र हम यहाँ पर लगा देना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा साइन थीटा, थीटा की जगह पे बहत्तर डिग्री, बहत्तर डिग्री लिख दिए, बटे में पहले से ही है साइन बहत्तर डिग्री, अब इन दोनों को काट देंगे, एक बचेगा बराबर उत्तर आपका, ये एक जो है आपका यही आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। देखिए बहुत ही आसान से, बहुत ही आसान सर आपका आ गया, ठीक है ना, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं। और प्यारे बच्चों इस तरह के क्वेश्चन श्योर है आपके बोर्ड एग्जाम में कोई ना कोई प्रश्न ऐसा जरूर आ जाता है, ठीक है। तो मैं आपको इससे रिलेटेड एक दो और बता देता हूं जल्दी जल्दी से, जल्दी जल्दी से आप लोग बस देख लीजिए। जैसे ये वाला प्रश्न था, इसमें नब्बे देखना, नब्बे बन रहा है कि नहीं बन रहा है, ये जो है देखना रहता है। जैसे कि आपका इसी प्रकार से जो आपका अगला प्रश्न हो गया वो क्या है, मान लीजिए लिखा है टेन छब्बीस डिग्री, टेन छब्बीस डिग्री और बटे बटे में कॉट चौसठ डिग्री, ठीक है ना, इतना लिखा हुआ है आपका, इसकी वैल्यू पूछ रहा है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन जो श्योर है आएगा, तो इसलिए मैं आपको पक्का है अभी से बता देता हूं, ठीक है ना। देखिए टेन छब्बीस डिग्री कॉट चौसठ डिग्री लिखा हुआ है, जिसको हम कैसे करेंगे, देखिए यहां पर लिखा है टेन छब्बीस और कॉट चौसठ, तो इन दोनों को जोड़ने के बाद क्या नब्बे आ रहा है, जी हाँ बिल्कुल नब्बे आ रहा है, तो इसको लिख देंगे टेन, उसके बाद जो छब्बीस डिग्री लिखा है इसको हम नब्बे माइनस चौसठ कर देंगे, नब्बे माइनस चौसठ डिग्री और बटे में जो है कॉट चौसठ डिग्री, ठीक है। उसके बाद बराबर क्या हो जाएगा, टेन नब्बे अंश माइनस थीटा बराबर क्या होता है कॉट थीटा, कॉट थीटा की जगह पे क्या है चौसठ डिग्री बटे कॉट चौसठ डिग्री, इन दोनों को काट दिए, बराबर क्या बचा, एक बचा, ठीक है ना। बहुत ही आसान से जो है इसका आंसर आ जा रहा है। अब मैं आपको ज्यादा टाइम नहीं लूंगा इस तरह इस तरह के क्वेश्चंस करा करके, बस आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, ठीक है ना। एक छोटा सा क्वेश्चन चाहे तो मैं आपको और बता दे रहा हूं, इसको आप लोग देख लीजिए।
कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि थोड़ा बहुत इधर उधर करके दिया होता है, सब बटे में नहीं दिया होता, कोई माइनस प्लस भी करके दिया होता है। मान लीजिए आपका प्रश्न दिया है जो है cos 48 degree minus sine 42 degree, ठीक है, इतना आपका ये जो है क्वेश्चन दिया है, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, इसका मान निकालना है, ठीक है ना। तो अब आप लोग ये देखिए क्या इन दोनों को मिला करके 90 हो रहा है, 48 और 42 को मिलाने के बाद क्या 90 हो रहा है, देखिए आठ दो दस चार चार आठ एक नौ, मतलब हो रहा है 90, ठीक है ना। और जब 90 हो रहा है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, कॉस जो 48 है 48 की जगह तोड़ के लिख सकते हैं 90 माइनस बयालीस, नब्बे माइनस बयालीस देखिए करके अड़तालीस आएगा, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इतना लिख सकते हैं। उसके बाद हो गया आपका साइन बयालीस डिग्री, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका क्या है, इसमें हम साइन देखिए कॉस नब्बे अंश माइनस थीटा बराबर मैंने आपको बताया था साइन थीटा होता है, तो साइन बयालीस डिग्री हो गया और माइनस इसके बाद देखिए बराबर जीरो है यहाँ पर, ठीक है ना, वो साइन बयालीस अंश का साइन बयालीस अंश ही है, ठीक है, इतना है आपका बराबर जीरो है, तो साइन बयालीस में से साइन बयालीस के बराबर जीरो आ गया, मतलब आंसर आपका जीरो आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें आपका एक आया था आंसर, लेकिन अगर माइनस में है तो वही चीज आपका जीरो आ जाएगा, ठीक है, इतना हो गया आपका क्लियर। उसके बाद आगे देखते हैं, सेम इसी प्रकार से आपका ये वाला क्वेश्चन है, आप लोग देख लीजिए, लिखा हुआ है सेक सैंतीस डिग्री लिखा है, ये तीन सौ सत्तर नहीं, ये सैंतीस डिग्री है, आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है ना। सेक सैंतीस डिग्री लिखा है, कॉसेक तिरपन डिग्री लिखा है। इसका अगर आपको वैल्यू पूछ रहा है तो कैसे करेंगे, मैंने सेम बताया आपको, सेक करेंगे नब्बे डिग्री माइनस तिरपन डिग्री, क्योंकि जोड़ने पे नब्बे हो रहा है तो नब्बे माइनस तिरपन हम इसको आप लिख सकते हैं क्या, फिर बटे में करके कॉसेक का को आपको ही कॉसेक ही रहने देंगे तिरपन डिग्री, और बराबर देखिए बराबर में क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होगा, सेक नब्बे माइनस माइनस थीटा बराबर हो जाएगा कॉसेक, कॉसेक थीटा हो जाएगा कॉसेक, और तिरपन डिग्री हो गया ये, और जो ये है कॉसेक पहले से ही है कॉसेक तिरपन डिग्री, तो ये जो है आपका कट जाएगा, बराबर जो उत्तर आपका एक आ जाएगा, ठीक है, ये भी आपका एक हो गया, ठीक है, इतना आपका क्लियर है। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं अब। उसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट्स आपका ये वाला जो प्रश्न है इसमें क्या लिखा हुआ है, यदि टेन ए बराबर कॉट बी हो तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी बराबर 90 डिग्री होगा। मतलब आपको कह रहा है प्रूव दैट इतना होगा आपका अगर कॉट ए बराबर कॉट बी है। चलिए मैं आपको बताता हूं इसका आंसर कैसे होगा, ठीक है। यहां से देखिए हम करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन हम यहां से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है। लिखा हुआ है टेन ए बराबर कॉट बी, लिखा है टेन ए, टेन ए बराबर कॉट बी, ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखिए हम यहां पर क्या लिखेंगे, देखिए कॉट बी, कॉट बी बराबर हो जाएगा आपका tan 90 degree minus B, इतना क्लियर है। देखिए tan 90 degree minus B लिखेंगे तो फिर क्या हो जाएगा इसका, tan नब्बे अंश माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, अर्थात कॉट बी, अर्थात कोई दिक्कत नहीं हो रहा है, ठीक है ना, कॉट बी आ रहा है, ठीक है, इतना आपका क्लियर है। उसके बाद ये जो, ये जो लिखा हुआ है tan बी, ये देखिए जो कॉट बी लिखा हुआ है, इस कॉट बी का मतलब क्या हुआ, tan ए, तो यहां पर हम tan ए लिख लेंगे, ठीक है, क्योंकि कॉट बी बराबर है tan ए के, तो हम tan ए यहां पर लिख लेंगे, और क्या फिर लिखेंगे tan नब्बे अंश माइनस बी, ठीक है, tan नब्बे अंश माइनस बी, इतना आपका हो गया। अब देखिए ये tan और ये tan ये दोनों हटा देंगे, ये कैंसिल हो गया। अब ए बराबर 90 डिग्री माइनस बी इतना हो गया। अब 90 डिग्री तो 90 डिग्री है, बराबर इधर ले आएंगे तो ए प्लस बी हो जाएगा, ठीक है ना, अर्थात ए प्लस बी बराबर आपका 90 डिग्री हो गया। यही आपको प्रूव करना था, ए प्लस बी बराबर 90 डिग्री आपको प्रूव करना था, जो कि प्रूव हो गया, ठीक है। ये हो गया आपका सॉल्यूशन, ठीक है, आपको समझ में आ भी गया होगा उम्मीद करता हूं।
उसके बाद देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है, two tan thirty degree upon one plus tan square thirty degree, इसका आपका मान ज्ञात करना है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आप लोग देख लीजिए इसका सॉल्यूशन क्या होगा। दो गुणे टेन, टेन तीस अंश लिखा है, टेन तीस अंश, टेन थर्टी डिग्री का जो मान होता है, जो वैल्यू होती है एक बटे अंडर रूट तीन होती है, आप लोगों को पता होगा, ठीक है ना। टेन तीस डिग्री क्या होता है, एक बटे अंडर रूट तीन। उसके बाद बटे में वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री, स्क्वायर का मतलब ये कि आप पूरे का होल स्क्वायर मान सकते हैं। अगर लिखा है कभी टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री तो आप इसको ये समझिए कि लिखा है टेन थर्टी डिग्री इन पूरे का होल स्क्वायर कह रहा है, ठीक है ना। तो इसका मतलब यही होगा, टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री का मतलब यही होगा, अर्थात जो टेन थर्टी डिग्री ये जो लिखा हुआ है इसका मतलब ये हुआ, तो टेन थर्टी डिग्री का मान क्या होता है, एक बटे अंडर रूट तीन होता है। अब इस पूरे का होल स्क्वायर कहा गया है तो पूरे का होल स्क्वायर कर दिया। अब देखिए इसके बाद देखिए इसका जो सॉल्यूशन होगा क्या होगा। उसके बाद आप इसको लिख सकते हैं दो बटे अंडर रूट तीन, और जो यहाँ पर बटे में है हम इसको कैसे लिख सकते हैं, वन और प्लस एक बटे under root three into under root three कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है, इतना हो गया आपका। अब लिखेंगे दो बटे अंडर रूट तीन, उसके बाद ये तीन का एलसीएम लेंगे तो तीन हो गया, और जो है ये हो जाएगा तीन एकम तीन और एक एकम एक, अर्थात तीन एक चार हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो है आपका, अब इस ये जो तीन लिखा हुआ है इसको हम कई प्रकार से लिख सकते हैं। एक लिख सकते हैं अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन, ठीक है ना, इससे निकल करके तीन ही आएगा, ठीक है ना, इतना हो गया आपका। इस एक से एक ये काट देंगे, ठीक है। तो अब ये जो बचेगा देखिए दो बटे एक बचा गुणे अंडर रूट तीन बटे तीन प्लस एक बचा, ये ऊपर चला जाता है, आपको पता होगा ये एकदम ऊपर चला जाता है और ये जो है इसे नीचे आ जाता है, ठीक है, इतना हो गया आपका। उसके बाद फिर देखिए ये इससे हो जाता है, ये इससे हो जाता है, ऐसे हो जाता है आपका, आप लोगों को पता होगा, ये समझ लिए होंगे आप लोग, ठीक है, इतना हो गया आपका। अब क्या बचा, दो अंडर रूट तीन और तीन एक चार, दो दूनी चार, अर्थात अंडर रूट तीन बटे दो, यही हो गया आपका आंसर। अंडर रूट तीन बटे दो यही हो गया आपका आंसर, ठीक है। बहुत ही आसान सा प्रश्न था, आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये वाला जो क्वेश्चन दिया है आपका क्या लिखा हुआ है, देखिए मेंसुरेशन से आपका क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, एक गोले के वक्रपृष्ठ की माप 36 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर है, गोले का आयतन ज्ञात कीजिए। आपको वक्रपृष्ठ दिया हुआ है, आपको गोले का आयतन ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूं इसको कैसे सॉल्यूशन इसका क्या होगा, ठीक है ना। देखिए पहले आप लिखेंगे दिया है, देखिए क्या दिया है आपको, दिया है गोले का वक्रपृष्ठ की माप आपको दिया है, तो लिखेंगे दिया है, उसके बाद फिर गोले का वक्रपृष्ठ, गोले का वक्रपृष्ठ आपको कितना दिया हुआ है, 36 दिया हुआ है, 36 पाई और सेंटीमीटर स्क्वायर इतना आपको दिया है। गोले का वक्रपृष्ठ दिया है आपको 36 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आप ये देखिए जो गोले का वक्रपृष्ठ का सूत्र होता है वो क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. गोले का वक्रपृष्ठ क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, और दिया हुआ है 36 पाई, ठीक है ना, 36 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर इतना आपको दिया हुआ है। तो आप इसमें ये देखिए चार नौ छत्तीस हो गया, आप इसको काट दीजिए, पाई से पाई कैंसिल हो गया, अर्थात आर स्क्वायर बराबर नौ बचा, आर स्क्वायर बराबर नौ बचा। अगर आप इसको भी देखें ठीक से तो आर से और इसका जो तीन तीन नौ होता है इसका वर्ग करेंगे तो बराबर हो जाएगा आर बराबर तीन। तो कहने का मतलब आर बराबर तीन सेंटीमीटर, ठीक है ना, ये हो गया गोले की त्रिज्या। आर क्या हो गया, गोले की त्रिज्या। यहां से हमारा क्या निकल करके आ गया, गोले की त्रिज्या आर, ठीक है ना, गोले की त्रिज्या आर निकल के आ गया बराबर तीन सेंटीमीटर आपका, ये हो गया आपका जो है गोले की त्रिज्या। उसके बाद क्या पूछ रहा है आपका, गोले का आयतन पूछ रहा है, गोले का आयतन ज्ञात कीजिए। अब आप यहां से ये देखिए गोले के आयतन। गोले के आयतन का सूत्र क्या होता है? गोले के आयतन का सूत्र जो होता है वो होता है वी मतलब वॉल्यूम अर्थात आयतन, वी बराबर चार बटे तीन पाई आर क्यूब. ये हो गया आपका गोले के आयतन का सूत्र, ठीक है। अब चार बटे तीन तो चार बटे तीन ही है, गुणे पाई, पाई ही रहेगा, आर क्यूब अर्थात जो त्रिज्या है उसका क्यूब, त्रिज्या निकल करके क्या आई है आपकी, तीन आया है, तो तीन का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा, तीन का जो है होल क्यूब कर देंगे हम। उसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट्स, चार बटे तीन गुणे पाई, बस अब, अब यहां से क्या करना है आपको, केवल सॉल्यूशन करना है। तीन का क्यूब लिखा है अर्थात तीन गुणे तीन गुणे तीन लिखा हुआ है, एक तीन से एक तीन कैंसिल हो गया, तीन तीन नौ हो जाएगा, नौ चौक कितना हो जाएगा, छत्तीस, छत्तीस क्या, छत्तीस पाई और क्या सेंटीमीटर क्यूब। क्यूब क्यों आया, क्योंकि यहां पर आयतन है, आयतन का जो मात्रक होता है क्यूब होता है, ठीक है ना, सेंटीमीटर क्यूब। गोले के आयतन का मात्रक जो होता है क्या होता है, सेंटीमीटर क्यूब। तो यही हो गया आपका आंसर। क्या हो गया आंसर, छत्तीस पाई सेंटीमीटर क्यूब, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। उसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों का क्वेश्चन क्या है, देखिए उसके बाद जो आपका क्वेश्चन है वो ये है, एक बेलन के आधार की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई सात सेंटीमीटर है, ठीक है। त्रिज्या आर दिया है आपका तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई एच दिया है सात सेंटीमीटर, इतना क्लियर है। उसके बाद क्या पूछ रहा है, इस बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए, ठीक है, ये आपसे पूछ रहा है। मतलब त्रिज्या जो आपका दिया हुआ है, त्रिज्या क्या दिया है, आर बराबर त्रिज्या आपका दिया है तीन सेंटीमीटर और जो ऊंचाई है एच, एच मतलब होता है हाइट, वो आपकी क्या दिया हुआ है सात सेंटीमीटर, ठीक है। इतना जब क्लियर है आपका, और पूछ रहा है इस बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए, तो अब आप ये बताइए बेलन का वक्र पृष्ठ, इसका सूत्र क्या होता है, बेलन का वक्र पृष्ठ। चलिए मैं आपको बताता हूं। देखिए बेलन का जो वक्र पृष्ठ होता है उसका सूत्र होता है टू पाई आर एच, ठीक है ना, टू पाई आर एच जो है इसका सूत्र होता है बेलन के वक्र पृष्ठ का। अब इसकी जगह इसकी वैल्यू रखिए, मान रखिए इसका दो गुणे पाई, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आर का मान क्या दिया है, तीन दिया है, एच मतलब ऊंचाई का मान दिया है सात दिया है। अब देखिए आप इसको बाईस में कन्वर्ट कर ही लेते हैं, दो गुणे, उसके बाद जो पाई का मान होता है वो होता है बाईस बटे सात और गुणे तीन गुणे सात। अब इस सात से ये सात कैंसिल हो गया। अब देखिए क्या होगा, तीन दूनी छह हो गया आपका। अब बस यहां से केवल सॉल्यूशन करना है, तीन दूनी छह हो गया और, और छह गुणे बाईस हो गया, मतलब छह दूनी बारह की दो हासिल एक और छह दूनी बारह एक तेरह, अर्थात एक सौ बत्तीस। कहने का मतलब ये है एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर क्या हो गया, इस बेलन का वक्र पृष्ठ हो गया। बेलन का वक्र पृष्ठ कितना हो गया, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर। देखिए प्यारे बच्चों, मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको एकदम अच्छी तरीके से सब सारे क्वेश्चंस बता सकूं, सारे क्वेश्चंस बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझा सकूं, ताकि आप लोगों के दिमाग में बिल्कुल एकदम बैठ जाए सारी चीजें बहुत ही अच्छी तरीके से। तो ठीक है, आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताइए कि क्या आप लोगों को समझ में आया, मैंने आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस आपको करवाए क्या वो आपको समझ में आया कि नहीं आया, और अब आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए, कौन सा टॉपिक आपका वीक है, आप मुझे ये बताइए कमेंट में, फिर मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको जो है उस टॉपिक पर सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझाने की, ठीक है प्यारे बच्चों। तो डिस्क्रिप्शन में आप लोग एक बार लिंक चेक कर लीजिएगा, हमने Telegram का लिंक दिया हुआ है जहां पर जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं, वहां से आप लोग Pdf वगैरह प्राप्त कर सकते हैं, आपकी स्टडी मटेरियल की प्रिपरेशन वहां पर बहुत ही अच्छे से हो जाएगी। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी अन्य इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।